नमस्कार, मैं लवली आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ AjayaBharat में। जैसा कि आपको पता है कि कल यानी 17 मई से चुनाव प्रचार का रथ थमने वाला है और ऐसे में राजनेताओं ने अपनी कमर कस ली है और जोरों शोरों से प्रचार प्रसार कर रहे हैं। ऐसे में कांग्रेस अध्यक्ष Rahul gandhi भी गुरुवार की शाम यानी आज शाम साढ़े पाँच बजे तक Patna में रोड शो करेंगे। इससे पहले दोपहर साढ़े तीन बजे विक्रम में पाटलिपुत्र से राजद प्रत्याशी मीसा भारती के समर्थन में जनसभा को संबोधित करेंगे। वहां से वो हेलीकॉप्टर से पटना एयरपोर्ट पहुंचेंगे और फिर सड़क मार्ग से रोड शो स्थल तक जाएंगे। कांग्रेस प्रत्याशी शत्रुघ्न सिन्हा के समर्थन में उनका रोड शो मोनिल हक स्टेडियम से निकट से आरंभ होकर दिनकर गोलंबर से नाला रोड होते हुए बुद्ध मार्ग पर समाप्त होगा। पहले उनका हेलीकॉप्टर मोनिल हक स्टेडियम में उतरना था, पर सूत्रों की माने तो प्रशासनिक अनुमति न मिलने के कारण ऐसा नहीं हो सका। बिहार प्रारंभिक शक्ति सिंह गोहिल और प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा ने आधिकारिक लोगों से इसमें पहुंचने की अपील की। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष Rahul gandhi के रोड शो को लेकर आज की शाम 6 बजे से लेकर रात 9 बजे तक ट्रैफिक बदला रहेगा। मोनिल हक स्टेडियम, प्रेमचंद्र गोलंबर से दिनकर गोलंबर नाला रोड तक की यातायात व्यवस्था में बदलाव किया गया है। नाला रोड चौक से दिनकर गोलंबर तक वाहन नहीं चलेगी। भट्टाचार्य पीर मुहानी की ओर से नाला रोड जाने वाले वाहन नाला रोड चौक से ठाकुरबाड़ी, राजेंद्र पथ, बारीपथ, मछुआ टोली होते हुए जा सकते हैं। दिनकर गोलंबर से भी नाला रोड की ओर से गाड़ियां नहीं जाएंगी। ये गाड़ियां दिनकर गोलंबर से मछुआ टोली चौक होते हुए बारीपथ के रास्ते जाएंगी। आज यहां से नो एंट्री का भी सामना करना पड़ सकता है। आपको वैशाली गोलंबर से दिनकर गोलंबर की ओर से नो एंट्री रहेगी। यहां से गाड़ियां मैकडोनल्ड गोलंबर से बाजार समिति की ओर जाएगी। लोहानीपुर से अनुग्रह नारायण रोड होते हुए कदम कुआं की ओर से गाड़ियां जा सकती हैं। प्रेमचंद्र गोलंबर से मोनिल हक स्टेडियम या दिनकर गोलंबर की ओर से गाड़ियां नहीं जाएंगी। ये वाहन प्रेमचंद गोलंबर से सहतपुर रोड, बारीपथ से पूरब पश्चिम की ओर जाएंगी। मैकडोनल्ड गोलंबर से उत्तर प्रेमचंद्र गोलंबर की ओर से भी गाड़ियां नहीं जाएंगी। ये गाड़ियां बहादुरपुर रोड होकर बाजार समिति की ओर जाएंगी। तो बने रहे हमारे साथ और बिहार झारखंड की तमाम खबरों के लिए देखते रहें सिर्फ और सिर्फ AjayaBharat।